दोस्तों आप सभी को मेरा नमस्कार मैं सदाप सिदिकी अपने यूटूब चैनल जी एक्वामेक्स में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों आज आपको बताते हैं कि एंजल फिस अगर पालना है और एंजल फिस के साथ अन फिसे को पालना है तो कैसे उसको मैनेज करें तो चलिए आपको बताते हैं वीडियो बहुत रोचक होने वाला है इसकिप नहीं करिएगा दोस्तों ठीक है दोस्तों तो चली शुरू करते हैं वीडियो देख सकते हैं दोस्तों आप हमने टैंक में एंजल के साथ दूसरी फिस को भी रखा है आप देख पा रहे होंगे दोस्तों और कोई किसी को चोट नहीं पहुचा रहा हानी नहीं पहुचा रहा है देखिए इसमें गोल्डेन भी है कार भी है अलवीनो सार्क है देख पा रहे होंगे दोस्तों गोल्ड फिस है और हमारी सुभंकीन है आप देख पा रहे होंगे दोस्तों ब्लैक एंजल भी है यह को रखना चाहते हैं तो इन बातों का ध्यान रखें नंबर वन दोस्तों कि एंजल फिश दोस्तों अपने ही परजाती में रहना पसंद करती है यानि अपने ही गुरूप के साथ के साथ रहना पसंद करती है दूसरे विराइटी के फिश के साथ रहना पसंद नहीं करती है उसके उतना जो है एग्रेसिव नहीं होती है लेकिन एग्रेसिव होती हैं दोस्तों उनसे कम होती है ठीक है दोस्तों तो नमबर तीन दोस्तों अगर एक्विरे में आप सिर्फ एंजल फिस्ट पाले हुए हैं तो आपको पावर फिल्टर नहीं लगाना है दोस्तों आप प्लेस किरें में जरूर बनाईए वह चुपने वाली मचली होती है उसको हिडिन प्लेस दीजिए ताकि वह चुप सके इसके लिए आप आर्टिफीशियल ट्री या अपने हिसाब से डेकोरेशन का कोई सामान रख सकते हैं ठीक है दोस्तों कि वह चुप सके और पांचवा नम और ज्यादा खाना भी उमठ डालिये क्योंकि ज्यादा दाना नहीं खाती हो 2-3 दाना खाके उसका। पेड़ भर जाता है और चोटे दाने ओल जोस्तों आपतिम्म का चोटे दानेओ पाकेट आता है फूड वह आप जो है यूज कर सकते हैं दोस्तों जिसको बेटा फिच क जादा चाइब की फिस होती है एंजल फिस साफ पानी में पर्मार न पहलता है त्ब मेरीं पर दिआन दिजिए छी ताप फिल्तर लगाई यह श् consistency फिल्टर लगाईए ठीक है दोस्तों अब पानी जो है 30% आप चेंज करते रहिए टाइम टू टाइम और दोस्तों आठवाँ है एंजल फिसको ज्यादा लाइट पसंद नहीं होती दोस्तों लाइट कम से कम चलाईए आप चार घंटा पांच घंटा चलाईए फिर उसको नारमल लाइट पर रखिए और यह तो कम रोशनी वाली लाइट जला दीजिए वो ज्यादा लाइट पसंद नहीं करती है छूपने वाली मचली है थोड़ा अंधेरा उसको ज्यादा लाइक होता है ठीक है दोस्तों अगर या आपकी अलवीनो एंजल है ठीक है दोस्तों या रेट कैप है तो दोस्तों आप सबसे पहले एंजल फिस को उसमें ना डालें पहला नमबर दोस्तों कि आप सबसे पहले उसमें एंजल फिस को ना डालें पहले आप यह सब नान अग्रेसिव होती है जो है नान अग्रेसि हैं उसके बाद एंजल की जो टैंक में मचली है जेसे गोल्ड फीशेज का सार् करफिस सार क्रेट कैप सुभंकीन टिंपाइल वार इसको डालें दोस्तों चोथा दोस्तों जब टैंक मेंट फीशजब उसमें डाल दें तो उसके एक या दो दिन बाद ही उसमें एंजल फीश एड़ करें और ज्यादा संख्या में एड़ ना करें दोस्तों और जो फिसेज आप पहले से ना इंग्रेसिव वाली रखे हुए हैं उससे छोटे ही रखिए उसको और दो ही तियन रखिए ज्यादा मत रखिए नहीं तो वह गुरुब बनाके फिन कट करने लगेंगी होती हैं और एंजल फिस ज्यादा पानी का हलचल नहीं बरदास कर पाती दोस्तों बलकि आप रेट का एब गोल्ड सुबंकीन को बड़ा थोड़ा बड़े साइज में रख सकते हैं सत्वा दोस्तों एंजल फिस के साथ जो टैंक मेट फिस हैं फीडिंग करते समय कुछ दिर फिल्टर आप बंद कर दिया करिए चाहिए वो इस्पंज फिल्टर हो और यह तो पावर फिल्टर जो लगाए हैं या आपटा फिल्टर लगाए हैं कोई भी फिल्टर लगाए हो उसको तीन-चार मेट के लिए बंद कर दीजिए जिससे वो जो है वो अच्छे से खाना खा वो चलाओ दें और दोस्तों सरदियों के समय में हीटर को 28 पर सेट रखें और हीटर कितना होना चाहिए वो आपके टैंक की साइज को पर डिपेंड करता है दोस्तों आपको पिछली वीडियों बताया कि किछ तैंक कि वाट का लगाना है और दोस्तों सबसे ज़गरी बात यह हुँआ, हैं दोस्तों कि एंचल को टैंग मेंट के साथ राखें या सिर्फ एंचल की वैराटी, टैंग बढ़ा होना चाहिए दोस्तों. ठीक है दोस्तों अगला पॉइंट है दोस्तों, एक्विरियम कम से कम दो धार पीट का हो ताक्कि सभी फीशेज आसानी से रह सकें दोस्तों ठीकर छोटे टाइनक में नहीं रखिये दोस्तों नहीं फिन ट करेगी वह उसके साथ कोई unfishes नहीं रखिए सकर फिस रख सकते हैं दोस्तों और समय के अनुसार हरी दवा का उपयोग करते रहिए टाइम टाइम 20 जनलेट का यूज करिए और भी मेडिसीन बताई गई है जैसे A to Z या B का सूल Z आप टाइम टाइम डालते रहे पिछले वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों आप कोशिस करें कि सभी फिसे को फ्रूट अगर आप खेलना चाहते हैं तो अल्टालेट के हिसाब से फूट खिलाएं जिससे उनका ग्रोथ जल्दी हो अगर फिसे नहीं खा रही है तो मैंने सुभंकीन कार्प और हमारी मिलकी कार्प कितना बढ़ियां अराम से प्लेइंग कर रहे हैं यह देखिए हमारी जो है डामेंड एंजल सामने है यह देखिए जिसको फंगस लगा था दोस्तों फंगस का कीड़ा वो भी है देखिए फिट फाइन हो गई यह आपकी प्लेटि प्लेटिनम एंजल है यह देखिए गोलफीस आ गई दोस्तों आप देख पा रहे होंगे यह प्लेटिनम एंजल है जो फालकी पीली सफेद है और काली है यह प्लेटिनम एंजल है और उसके पीछे डामेंड एंजल है दोस्तों ठीक है दोस्तों और यह काली वाली आपकी न आप देख पा रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा दोस्तों, क्लीन दिख रहा होगा एकदम आपको, सुबंकिन भी हैं, देखिए, कोई फिस किसी को परिशान नहीं कर रही है, और नहीं एंजल फिस गुरूप बनाके फिन कट करने की कोशिज कर रही है, दोस्तों, आपको पिछले वीडियो में बताया गया था, कि फिल्टर का एर सेक्षन बंद रखिए, तो बंद रखिए, वो ज्यादा ठीक रहता है, ने फिस को फंगस लगने का डर रहता है बरसात में, ठीक है दोस्तों, यह देखिए, यह एकदम जो आप देख रहे हैं, यह ओके फ्रेंट्स, अल्बिनो सार्क, यह देखिए, प्लेटिनम एंजल, देखिए, आप देख पा रहे होंगे, दो प्लेटिनम एंजल है, दोनों, यह दूसरे को काट नहीं रहीं, दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे, ओके फ्रेंट्स, तो दोस्तों, आप एंजल फिस क लेकिन दो चार ही रखे गी ऐसा नहोगी वह गुरूप बना के रहने लगें अगर वह बना लेंगी तो फिन कट करेंगी गुरूप इसका चाय रेटकाईब का चाय सुभंगीन का चाय सार का वह आँख में भी अटेक कर देती हैं उनके इसलिए दोस्तों आप बड़ा टैंक रखिए और इसे उनको ज्यादा जगा मिल पाए और hidden place दीजिए क्योंकि सांत पानी की मचली है तो वह चिपी रहेगी ज्यादा चिपेगी पेड़ बहुता डेकोरेशन जो है वह बनिया रखिए कि उसमें जाके चिप जाए देख पा रहे होंगे हमारे राइट लेफ्ट यह से साथ इतना बड़ी हैं अरामसे रहा रही कोई किशी को कट नहीं कर रहा है सकरफिस में डली हुई है उसको भी नहीं काट रही हो इस प्लेटेमा थार शॉम्ट मरें में मिल बहुए अइस को बोलते हैं दोस्तों कि यह ब्लैक्किलर की मोनो एंजल है ये भी बहुत तेज कटिंग करती है दोस्तों गुरू बना लेगी तो ये फिन उगरा काट लेती है फिसेस की आँक नोच लेती है और इसके लिए आप बड़ा टैंक रखिए कम सकम धाई तीन फीट का टैंक रखिए फिल्टर मीडिया बढ़िया रखिए और क ठीक है दोस्तों फिन टूट जाता है तो खराब दिखने लगती है जनकारी आपको कैसी लगी टामेंट में जरूर बताइए जनकारी बहुत रोचक थी जोस्तों मेरे वीडियो को लाइक करिए और कमेंट बाक्स में कमेंट करिए और दोस्तों जो सब्सक्राइब कर ले और जो नया देख रहा वो भी सब्क्राइब कर ले ठीक है दोस्तों जनकारी बहुत रोचक थी तो दोस्तों वीडियो को विराम देते हैं जय हिंद दोस्तों